Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. क्या हाल चाल, सब बढ़िया? सो, IGNOU ने दिसंबर 2020 टर्म एंड एग्जामिनेशन रिजल्ट का आज एक और अपडेट पब्लिश कर दिया है और यह रिजल्ट का फोर्टीन्थ अपडेट पब्लिश किया गया है, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट का रिजल्ट Declare किया गया है। मैं आप लोग को एक एक करके कौन कौन से सब्जेक्ट का रिजल्ट Declare किया गया है, कौन कौन से रीजन का रिजल्ट अभी पेंडिंग है, सभी चीज के बारे में डिटेल में आप लोग को इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। बस आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा, सभी इन्फॉर्मेशन आप लोग को डिटेल में मिल जाएगी। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा और IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए पहली फुर्सत में आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि IGNOU के स्टूडेंट हो, AH Helpline चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर क्या किया, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब हम लोग रिजल्ट के रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे देख लो अभी स्टेटस 6 अप्रैल को शो कर रहा है, जो कि पहले 1 अप्रैल को शो कर रहा था। लेकिन यहाँ पे एक चीज मैं क्लियर कर देना चाहूंगा कि भले यहाँ पे स्टेटस 6 अप्रैल को शो कर रहा है, लेकिन आप लोग का रिजल्ट 8 अप्रैल तक अपडेट कर दिया गया। मैं आप लोग को प्रूफ के तौर पर दिखा दूंगा, आप लोग को समझ में आ जाएगा। यहाँ पे स्टेटस लेकिन 6 अप्रैल को शो कर रहा है, जितने भी स्टूडेंट है उनका रिजल्ट 8 अप्रैल तक अपडेट कर दिया गया। और ऐसा कभी भी होता है ना तो एक दिन का भी रिजल्ट देखने को मिलता है, तो चांसेस है, चांसेस है कि कल भी आप लोग को एक दिन का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो आप लोग भी रिजल्ट चेक कर लो, देखो आप लोग का रिजल्ट अपडेट किया गया है या नहीं किया गया। मैं आप लोग को प्रूफ के तौर पे कुछ स्टूडेंट का रिजल्ट शो करके दिखा दे रहा हूं। यहाँ पे देखो आईबीओ जीरो वन के अपडेट हुए हैं, date of updation on website कितना शो कर रहा है 7 अप्रैल, और यहाँ पे कितना शो कर रहा है 6 अप्रैल, लेकिन 7 अप्रैल 8 अप्रैल तक अपडेट कर दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पे देखो आईबीओ जीरो वन, आईबीओ जीरो फाइव के अपडेट हुए, 100 में 64, 100 में 45 मार्क्स आए हैं। उसके अलावा यहाँ पे बीसीए के भी अपडेट हुए हैं, 6 अप्रैल को date of updation on website show कर रहा है एमसीएस जीरो टू वन। उसके अलावा इको सेवन के अपडेट हुए हैं, 50 में 34 आए हैं, date of updation on website कितना शो कर रहा है 8 अप्रैल। इसलिए मैंने बोला कि आप लोग का रिजल्ट जो है वो 8 अप्रैल तक अपडेट कर दिया गया। उसके अलावा देखो यहाँ पे एएनसी जीरो वन और एलएसी टेन का भी अपडेट हुआ है, date of updation on website 7 अप्रैल और 8 अप्रैल शो कर रहा है। उसके अलावा सीएनसी जीरो वन के भी अपडेट हुए हैं, date of updation on website 7 April show कर रहा है। यहाँ पे देखो रिमार्क में रॉन्ग सीआरएस लिखा हुआ है, आ, वो आ, जो मार्क्स अपडेट करें उनके तरफ से गलती हुआ है। ये जो भी स्टूडेंट है वो मेल करेंगे ना तो वो सारा कुछ ठीक हो जाएगा। एक्चुअली इनका जो प्रोग्राम है वो है एमएससी डीएफएसएम, ठीक है, और यहाँ पे प्रोग्राम सीएनसीसी लिखा हुआ है, इसी वजह से यहाँ पे रॉन्ग सीआरएस लिखा हुआ है, लेकिन वो मेल करेंगी तो फिर ये चीज ठीक हो जाएगा, ये रिमार्क जो है वो रिमूव कर दिया जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो देखो सीएनसीसी का भी रिजल्ट Declare हुआ है। उसके अलावा एमकम के भी रिजल्ट Declare हुए हैं, date of updation on website 5 अप्रैल को शो कर रहा है, एमसीओ जीरो सिक्स के अपडेट हुए हैं। उसके अलावा एमएचआई का भी अपडेट हुआ है, एमएचआई जीरो नाइन के अपडेट हुए, हंड्रेड में फोर्टी एट मार्क्स आए हैं। उसके अलावा बीसीओसी one three three, one three four के भी अपडेट हुए हैं, 100 में 61 और 100 में 16 मार्क्स आए हैं। उसके अलावा कौन कौन से पेपर के रिजल्ट Declare हुए हैं, देखो बीपीएससी 103, एमपीसी 032 के अपडेट हुए हैं। बीबीए रिटेलिंग का एक पेपर है बीआरएल 015, उसका अपडेट हुआ है। एमएससी डीएफएसएम का एमएफएन 005, 006 के अपडेट हुए हैं। एएनसी एसीसी के काफी स्टूडेंट के रिजल्ट Declare हुए हैं, ANC zero one, ACC zero one, HE zero one, FST zero one, BSHF one zero one, FG two, FG one, AOR zero one. ये सभी जो पेपर है ना वो सभी स्टूडेंट के होते हैं, जितने भी स्टूडेंट बीए बीकॉम बीएससी करते हैं, जो ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट है उन सभी के होते हैं। तो ये हर एक अपडेट में Declare होते हैं, आज भी Declare हुआ है। ठीक है, उसके बाद से मास्टर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी का एक पेपर देखने को मिला मुझे M A N I zero zero one, उसके अपडेट हुए हैं। आज एमकॉम के काफी सब्जेक्ट के रिजल्ट Declare हुए हैं, IBO zero one, zero three, zero five, zero six, MCU zero six, zero five, zero seven ये अपडेट हुए हैं। जो न्यू सिलेबस के स्टूडेंट है सीबीसीएस सिस्टम में, उसमें B U D L A one three five, B S D L A one three seven, B E C C one zero two, B H I C one zero six ये भी अपडेट हुए हैं। उसके अलावा M S D one nine के अपडेट हुए हैं, M E G ten, M E G fourteen update हुए हैं। एम टी टी एम का एक पेपर है master of tourism and management का M T T M one zero उसका अपडेट हुआ है। Master of library information science का M L I I one zero two update हुए हैं। केमिस्ट्री के C H E ten, C H E two, C H E five update हुए हैं। मैथमेटिक्स के काफी अपडेट देखने को मिले, M T two, M T six, M T ten, eleven, fourteen ये सभी अपडेट हुए हैं। B N S one zero eight एक अपडेट हुआ है। और उसके अलावा मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस में M P C zero seven और B C S zero five भी देखने को मिला है। तो आप लोग भी रिजल्ट चेक कर लो, कौन कौन से पेपर का रिजल्ट Declare हुआ होगा, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, जिसका भी जिस भी रीजन का रिजल्ट Declare हुआ होगा। जो भी स्टूडेंट अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं है वो फोटोकॉपी ऑफ आंसर शीट और रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने उसके ऊपर डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग चाहें तो वो वीडियो को देख सकते हो, उसे आप लोग को समझ में आ जाएगा कि कैसे अप्लाई करना है। ना बहुत से स्टूडेंट को यह भी डाउट रहता है कि क्या मुझे रीचेकिंग के लिए अप्लाई करना है या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो मेरा सजेशन अगर लोगे तो रीचेकिंग के लिए अगर अप्लाई नहीं भी कर रहे हो तो फोटोकॉपी ऑफ आंसर शीट के लिए जरूर अप्लाई करो, क्योंकि उसमें प्राइस बहुत कम है, हंड्रेड रुपीज में फोटोकॉपी ऑफ आंसर शीट आ जाता है, जिससे आप लोग को पता चल जाएगा कि आपका पेपर चेकिंग हुआ कैसे है, हुआ भी है या नहीं हुआ है। ठीक है, इसको लेकर मैंने अभी कुछ दिन पहले डिटेल में वीडियो बनाया हुआ था जिसमें मैंने बहुत सारा चीजें बताया था आप लोग को, रियलिटी आप लोग को पता चलता है, तो आप लोग जरूर उस वीडियो को देखना, तो आप लोग को एक्चुअली में पता चलेगा कि क्या होता है इंटरनली में। ना अब अगर मेरा सजेशन लोगे कि किसको अप्लाई करना चाहिए किसको नहीं अप्लाई अप्लाई करना चाहिए, मान लो अगर आपने हंड्रेड मार्क्स का पेपर दिया है और आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपका सेवेंटी मार्क्स आना चाहिए या फिफ्टी सिक्सटी मार्क्स आना चाहिए, लेकिन अगर आपका मार्क्स आ रहा है फिफ्टीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, तो अब आप लोग definitely photocopy of answer sheet और रीचेकिंग दोनों के लिए अप्लाई करो। मान लो आप एक्सपेक्ट ही कर रहे हो कि सेवेंटी मार्क्स आएगा, लेकिन आपका मार्क्स आ रहा है फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स, तब आप लोग रीचेकिंग के लिए अप्लाई मत करो, आप लोग सिर्फ फोटोकॉपी ऑफ आंसर शीट के लिए अप्लाई करो, क्योंकि IGNOU में थोड़ा सा मार्क्स कम ही देते हैं। ठीक है, तो अगर आप सत्तर का एक्सपेक्ट कर रहे हो, पचपन साठ आ रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, सिर्फ फोटोकॉपी अप्लाई करो तो चलेगा। और अगर सत्तर का एक्सपेक्ट करो, दस पंद्रह ऐसा आ रहा है मार्क्स, तब डेफिनेटली दोनों के लिए ही अप्लाई करो, मार्क्स डेफिनेटली इंक्रीज होंगे। और जो भी स्टूडेंट को पासिंग मार्क्स को लेकर डाउट है तो उसके ऊपर भी मैंने अभी हाल ही फिलहाल में वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग चाहें तो ये वीडियो को देख सकते हैं। ऊपर कार्ड में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया, जिससे आप लोग को पता चल जाएगा कि कौन कौन से प्रोग्राम का आ, कितना पासिंग मार्क्स है। ठीक है, और ग्रेड कार्ड का जहां तक मैं बात करूं तो ग्रेड कार्ड अभी अपडेट नहीं हुआ है, ग्रेड कार्ड का स्टेटस अभी छब्बीस मार्च तक ही शो कर रहा है, लेकिन कल ग्रेड कार्ड डेफिनेटली अपडेट हो जाएगा। नॉर्मली वन वीक या टेन डेज के अंदर में ग्रेड कार्ड अपडेट होता है और छब्बीस मार्च को लास्ट अपडेट हुआ है, तो कल तक आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो या और एक घंटा के अंदर में एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ग्रेड कार्ड अपडेट हो जाएगा। ठीक है, तो यही सब था इस वीडियो में। मैं आप लोग को टर्म एंड Exam Result के रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट थी उसके बारे में बताने वाला था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं अवेलेबल हूँ, वहां पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। और IGNOU के स्टूडेंट हो, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि IGNOU के रिलेटेड हर एक ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहीं पे देखने को मिलेगी। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.